नमस्कार में भापना सिंग स्वागत है आपका HBN नियूज में वक्त हो गया है अभी तक की कुछ खास ख़बरों के बारे में जानने का मत्य प्रितेश के रीवा जिले में जन अस्मता यात्रा के पाचवे चरण का समापन हुआ लक्षमर तिवारी ने परशुराम आस्रम कोले कर कहा ब्रहमर चूडी पहन लें करेशन राज कपूर ओडिटोरियम में लक्षमर तिवारी पूर विधायक मौगंज के द्वारा जन अस्मिता यात्रा का सम्मेलन किया गया जिस विंद्य प्रदेश बनाने, गोबर प्लांट लगाने, सैनिक आयोग गठित कराने, पुरानी पेंशन, बाहल कराने, रोजगार नौ जवानों को इस्थानी उद्धोग में 70% रोजगार जिलानी की मांग को लेकरिया सम्मेलन कारिक्रम का आयोजन किया गया जन अस्मिता यात्रा का पाचमे चरण का शमापन शमारोग और जो हजारो हज़ाल लोग का हुजूम उज़ा है ये मेरे एक शाल शेल लगातार 122 जन सभा ग्रामीन शेत्रों में किया था उसके परिणाम हैं लोगों को का शमर्थर देने आएं इस मौके पर बिंध के मैं केबल जीला धक्षों को और उनके विधान सभा के प्रभारियों को ही यहां बलाया था जो यहां आपने देखा कि सारे उपलब्ध हैं और ऐसे स्थिती में गोबर प्लांट हमारा लगे मद्द परदेश में 36 गड़ की तरज पर शैनी का यो गठन करे अब मुख मुद्दा बिंद परदेश के गठन और बिंद परदेश के नौजमानों को बिरजगारी का है जिसमें 70 फीसदी रुजगार योगता उनसा हमारे यहां के अस्थानी भेक्टरियों में यहां के नौजमानों को मिले इसी का याज पच्मा चरण का समापन है और यह हमारी प्रत्नित सभा है ऐसा कोई गाउं नहीं है रिवा जिले का जो एक एक गाउं से एक एक बच्चे आया है एक एक आद्मी आया है यह इसके लिए आप देखी रहे हैं यह हुझूम देख रहे हैं और मैं समझता हूं कि यहां के नेताओं को शर्म आनी चाहिए जिन्होंने बिंद प्रदेश की एक भी आवाज ने उठा रहे हैं और बिंद प्रदेश की बात नहीं कर रहे हैं जब मैं विधायक दल का नेता था विधान सभा में हमने इसका प्रस्ताव पारित कराया था आज इस मोके पर पंडिस स्वर्गी शी निवास तिवारी जी का भी जहां भी स्वर्ग में हो मैं उनका शान मानता हूं कि बिंद के लोगों के लिए उन्होंने शंकल पारित किया था और अब यह लड़ाई तेज होगी और मैं यह कागरा करना चाहता हूं जो बिंद प्रदेश आप जब आदमी का संकल्प और महान लक्ष होता है दच्छे भार्तिय सुपरस्टार रजनी कांत ने राजनीती में एंट्री करने से सबी क्याशों पर विराम लगा दिया है अब नेता रजनी कांत ने एलान किया है कि वह राजनीतिक पार्टी नहीं बनाएंगे यह जानकारी उन्होंने ट्वीट के माध्यम से दी दच्छरी भारती सुपरस्टार ने ट्वीट कर पार्टी ना बनानी की घोशड़ा की दच्छी भार्ती सुपरस्टार रजनी कांत ने कहा मुझे बताते हुए खेद है कि मैं राजनीतिक पार्टी का गठर नहीं कर रहा हूँ कई दिनों से कयास लगाई जा रहे थे कि रजनी कांत जल्द ही अपनी राजनीतिक पार्टी का एलान कर सकते हैं अपने इस एलान के बाद अपनेता रजनीकांत ने इन सभी कयासों पर विराम लगा दिया है रजनीकांत ने स्वास्तकारणों का हवाला दे कर राजनीती में एंट्री ना करने को वज़ा बताया मिली जानकारी के मताबिक आपको बता दे उन्होंने इस्तिफा देनी की बज़ा बताई कि पार्टी में उनकी बातों को सुना नहीं जा रहा था बिहार में जल्द ही इसकूल खुलने वाले हैं इसकूलों में बहुत चीजों में बतलाब किया जा रहा है बिहार में चार जनवरी से सरकार के निर्देशा अनुसार कक्षा 9 से उपर के विद्धार्थियों के लिए इसकूल खुलने जा रही है इसकोलों में जगा जगा और्टोमेटिक हेंड सेनिटाजर और हाथ दोनी की बवस्ता की जा रही है। इसके साथ ही इसकोलों में एक बार में सिर्फ 50% स्टुटेंट ही उपस्तित होंगे। यह नियम सभी प्राइवेट और सरकारी इसकोलों के लिए लागू होंगे। टिक्री और शिंगू बॉर्डर पर जमा होने लगे हैं। विहान के अलग-अलग जिलों से किसान नई किर्शी कानून के विरोत में दिल्ली के लिए कुछ कर रहे हैं। इसी के चलते हो 29 दिसम्मर को पटना में राजभवन की और किसानों ने मार्च किया। किसानों के संग्छन अखिल भारती किसान संगर्स समन्वे समीती और अने लेफ्ट संग्ठनों के सदस्यों ने राजभवन के लिए इस मार्च का आयोजित किया। इससे पहले 33 दिनों से किसान टिक्री बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे हैं। किसानों की ओर से जारी गतिरोद खत्म करने के लिए सरकार वुद्वार को होने वाली बातचीत में MSP पर नया फॉर्मूला पेश करने वाली थी। लेकिन अब यह बातचीत 30 दिसम्बर को होगी। फिल हाल मेरे साथ बस इतना ही और ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं एच्बियन नियूज। अलीगण शहर का नमवर वन कार डेकोर शिरीनाथ कार डेकोर यूनियन बैंक के पास जीटी रोड अलीगण मैनेजिंग डाइरेक्टर संजीव स्रीवास्तप क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले और देखते रहे हैं एच्बियन नियूज।